तो पिछले वीडियो में हमने देखा पाइथन का एक चैप्टर जो कि था गेटिंग स्टार्टेड विद पाइथन, जिसमें मैंने तुम्हें ये बताया था कि तुम पाइथन के साथ साथ VS Code भी कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। और VS Code को इंस्टॉल करने के बाद इस वीडियो में मैं तुम्हें ये बताने वाला हूँ तुम और उसमें कैसे फंक्शनैलिटी ऐड कर सकते हो, उसमें क्या क्या चीज़ें तुम एक्स्ट्रा कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं तुम्हारे फीचर्स को और कंट्रोल को बढ़ाने आया हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं तुम्हें कुछ एक्सटेंशंस के बारे में बताता हूँ। तो यहाँ पर ये जो आइकन तुम्हें दिख रहा है ये एक्सटेंशंस का है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर तुमने अभी तक पाइथन का एक्सटेंशन इंस्टॉल नहीं किया तो यहाँ पर से तुम इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पर तुम्हें बस सर्च करना है पाइथन। यहाँ पर आ गया मेरे पास पाइथन का, तो मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तुम यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर सकते हो। और दूसरा एक तुम्हें और एक इंस्टॉल करना एक्सटेंशन, उससे पहले इस पाइथन के एक्सटेंशन को तुम क्यों इंस्टॉल कर रहे हो, इससे तुम्हारा, इससे क्या होगा कि तुम जो भी कोड लिखने वाले हो अपने पाइथन प्रोग्राम में, जो भी कोड लिखोगे तो उसमें ये अलग अलग कीवर्ड्स को पहचानेगा, ब्रैकेट्स को पहचानेगा कि उनकी फंक्शनैलिटी क्या है, इसमें कैसे कमेंट्स लगते हैं, उस, उनको अलग अलग कलर देगा। तो इस तरह से ये तुम्हारी प्रोडक्टिविटी बढ़ाएगा। तो तुम इस एक्सटेंशन को इंस्टॉल करोगे। जो इसका इंटरप्रेटर है वो तो तुम ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हो। अब एक और एक्सटेंशन यहाँ पर है हमारे पास जो कि है कोड रनर, उसे तुम इंस्टॉल करोगे। यहाँ पर तुम देख सकते हो कोड रनर आ, आ चुका है, तो यहाँ पर से तुम इसे इंस्टॉल कर सकते हो। अब हमें यहाँ पर कुछ बेसिक सेटिंग्स करनी है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले इस गियर आइकन में जाएंगे, फिर यहाँ से हम सेटिंग्स में जाएंगे। अब सेटिंग्स में जाने के बाद हमारे पास यहाँ ये एक्सटेंशंस दिख रहा होगा तुम्हें, यहाँ पर जाओगे तुम। यहाँ पर अगर तुम जाओगे तो यहाँ पर तुम्हें नीचे मिलेगा, यहाँ पर जाओ, अगर नीचे जाओगे तो यहाँ पर तुम्हें मिलेगा रन कोड कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। इस पर तुम जाओगे, यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर ये तुम्हारा अनचेक किया होगा। उससे पहले यहाँ पर तुम यहाँ पर ध्यान दो कि यहाँ पर दो तरह के सेटिंग्स हैं, एक यूज़र और वर्क स्पेस, ठीक है। तो अगर तुम वर्क स्पेस की सेटिंग्स को चेंज करोगे तो वो तुम्हारे सिर्फ करंट प्रोजेक्ट के लिए चेंज होने वाला है। अगर तुम यूज़र के लिए करोगे तो वो तुम्हारे सारे प्रोजेक्ट्स के लिए होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तुम्हें यूज़र में ही चेंज करना है। तो जब तुम यहाँ पर यूज़र में आ चुके हो, फिर यहाँ पर तुमने एक्सटेंशंस पे क्लिक करके यहाँ पर तुम रन कोड कॉन्फ़िगरेशन में आ चुके हो, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास आ रहा है क्लियर प्रीवियस आउटपुट, ठीक है। तो जब तुम्हारे पास टर्मिनल में आउटपुट आ रहा होगा तो वहाँ पर प्रीवियस आउटपुट भी तुम्हें दिख रहा होगा। तो हम चाहते हैं ऐसा ना हो, उसके लिए इस चीज़ को हम यहाँ पर चेक कर देंगे। तुम जब यहाँ पर देखोगे इसे तो तुम्हारे में अनचेक किया हुआ होगा, तुम्हें इसे चेक करना है, ठीक है। तो ये मैंने चेक कर दिया, ठीक है। अब दूसरी चीज़ हमें क्या करनी है, अगर हम यहाँ पर नीचे आएँ तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा रन इन टर्मिनल, ये भी तुम्हारा अनचेक किया होगा, इसे तुम चेक कर दोगे। और फिर उसके नीचे यहाँ पर तुम्हारे पास आ रहा होगा सेव फाइल बिफोर रन, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर में एक और चीज़ है, save all files before run, इसे तुम चेक मत करना, तुम यहाँ पर इसे चेक कर दो, सेव फाइल्स बिफोर रन, ठीक है, तुम इसे चेक कर दो। अब हम कुछ कीबोर्ड के शॉर्टकट्स को चेंज करने वाले हैं, उसके लिए हम यहाँ पर गियर में जाते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर कीबोर्ड शॉर्टकट्स पे जाते हैं। यहाँ पर किन शॉर्टकट्स को हम चेंज करने वाले हैं, सबसे पहले तुम यहाँ पर सर्च करोगे कॉपी लाइन डाउन, ठीक है, कॉपी लाइन डाउन।
यहाँ पर तुम्हारे पास ये आ जाएगा, जैसे ही तुम्हारे पास ये आएगा तुम्हें इस पर डबल क्लिक करना है और यहाँ पर तुम्हें प्रेस करना है कंट्रोल डी, ठीक है। ये प्रेस करके तुम एंटर कर दोगे, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ देखो, अभी यहाँ पर हो सकता है तुम्हारी कुछ और कीज़ हो यहाँ पर, लेकिन जब तुम इसे डबल क्लिक करोगे तुम यहाँ पर जो की यहाँ पर दबाओगे वो की तुम्हारा सेट हो जाएगा इस कमांड के लिए, ठीक है। यानी कि अब यहाँ पर ये क्या, ये करता क्या है ये मैं अभी तुम्हें दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर इसे तुम यहाँ पर कंट्रोल डी प्रेस करोगे, जब तुमने ये डाल दिया यहाँ पर, उसके बाद एंटर करोगे, ठीक है। ये काम हो गया हमारा। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ ये काम कैसे कर रहा है। तो जैसे कि यहाँ पर मेरे पास एक प्रोग्राम है, यहाँ पर मैंने एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाकर रखा हुआ है पाइथन में। इसमें मैंने ये बताया कि कोई एक जो नंबर है वो प्राइम है या कंपोजिट है, ठीक है। तो मैं क्या चाहता हूँ यहाँ पर कि मैंने यहाँ पर ये जो लाइन लिखा हुआ है वैसा ही लाइन सिमिलरली कॉपी होके नीचे आ जाए, उसके नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जैसे ही कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ, यहाँ पर तुम देखो मेरे पास आ चुका है, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं तुम्हें बता दूँ कि मुझे इस लाइन की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस प्रोग्राम को समझने की भी तुम्हें ज़रूरत नहीं है। मैंने बस तुम्हें ये बताया है कि इसमें हम क्या क्या चेंजेस कर रहे हैं, इसकी सेटिंग्स में हम क्या क्या चेंजेस कर रहे हैं। तो जैसा कि तुम्हें पता है कि अभी ये लाइन मैंने एक्स्ट्रा ऐड किया, मेरे को इसकी ज़रूरत नहीं है, तो मैं इसे कमेंट आउट करना चाहूँगा। तो यहाँ पर तुम कंट्रोल और फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है, उसे अगर साथ में दबाओ तो ये तुम्हारा पूरा लाइन जो है वो कमेंट आउट हो जाएगा। ठीक इसी तरह से तुम मल्टीपल लाइन्स के लिए कर सकते हो। अगर मेरे को, मैंने इतने लाइन्स को सेलेक्ट किया और उसके बाद फिर मैं कंट्रोल और फॉरवर्ड स्लैश करूँगा तो ये मेरा कमेंट आउट हो चुका है। अगर मैं फिर से कंट्रोल और फॉरवर्ड स्लैश करूँगा तो ये मेरा कमेंट आउट हट चुका है, ठीक है। और एक और चीज़ है यहाँ पर, हम यहाँ पर मल्टीपल कर्सर्स का यूज़ कर सकते हैं। कैसे, मैं अभी बता दूँ तुम्हें। जैसे कि मैं यहाँ पर, मेरे पास एक और प्रोग्राम है, कौन सा मैं अभी तुम्हें दिखाता हूँ। ये एक्सप्लोरर में मैं गया, यहाँ पर मेन डॉट पी वाई, ठीक है। तो मैंने जैसे कि तुम्हें बताया, मैंने एक जी you I based programme बनाया था, तो ये उसका प्रोग्राम है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पर है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, इन तीनों जगह पे मैं चाहता हूँ कि एक साथ मैं कुछ ऐड करूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, मल्टीपल कर्सर्स चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ऑल्ट को होल्ड करके रखूँगा और जहाँ जहाँ मुझे कर्सर चाहिए वहाँ वहाँ मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने इन चीज़ों पे क्लिक किया, मैंने अब मेरे को एक ही चीज़ ऐड करनी है सारे लाइंस में, ठीक है, तो वो हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर कुछ भी ऐड कर देता हूँ, जैसे मैंने एक सेमी कॉलन ऐड कर दिया तो ये सबके लिए हो गया, ठीक है। हालांकि पाइथन में हमें सेमी कॉलन चाहिए नहीं, हमें कुछ और भी ऐड करना हो तो वो हम कर सकते हैं। यहाँ तुम देख सकते हो ये सबके लिए हो रहा है, सारे लाइन्स के लिए हो रहा है। तो इस तरह से तुम मल्टीपल कर्सर्स का यूज़ कर सकते हो। अभी मैं इसे हटा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कीबोर्ड का शॉर्टकट तुम्हें बताया, कौन सा, कॉपी लाइन डाउन, ठीक है। एक और शॉर्टकट मैं तुम्हें बताने वाला हूँ, वो क्या है, रन कोड का, ठीक है। तो यहाँ पर जब तुम सर्च करोगे रन कोड तो तुम्हारे पास ये जो आएगा यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर लिखा हुआ है रन कोड। तो यहाँ पर जैसे ही तुम डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पर तुम कोई की अपने हिसाब से डाल सकते हो जिसे तुम चाहते हो कि जिसे प्रेस करने से रन हो। तो मैं यहाँ पर F5 press करना चाहूँगा और उसके बाद मैं एंटर कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये मेरा चेंज हो चुका है। मैं यहाँ पर कोई एक कोड तुम्हें रन करके दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर ये जो मेरे पास कोड है प्राइम नंबर फाइंड करने के लिए, मैं इसे रन करता हूँ। यहाँ पर मैं प्रेस करता हूँ F5। देखो मेरे पास ये कोड जो है वो रन होके आ चुका है और तुम यहाँ पर देख सकते हो जो मेरे पास प्रीवियस आउटपुट था वो भी क्लियर हो चुका है। तो एंटर अ नंबर, ठीक है, यहाँ पर मैं ज़ीरो ज़ीरो करता हूँ एंटर, यानी ज़ीरो जो है वो प्राइम भी नहीं है और कंपोजिट भी नहीं है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो इस तरह से कोड रन हो चुका है मेरा। अब यहाँ पर कुछ और सेटिंग्स हम कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर सेटिंग्स में जाते हैं, फिर यहाँ पर हम जाएंगे सेटिंग्स में। उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें सबसे पहले दिख रहा है टेक्स्ट एडिटर, ठीक है। यहाँ पर देख रहा हूँ मैं यहाँ पर यूज़र में ही चेंज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर तुम्हें दिख रहा है टेक्स्ट एडिटर, इस पे जाएंगे। फिर यहाँ पर तुम फॉन्ट पे जा सकते हो। यहाँ पर जैसे ही तुम फॉन्ट पे जाओगे तो तुम यहाँ पर यहाँ पर फॉन्ट का जो फैमिली है, स्टाइल है, वो चेंज कर सकते हो, साइज़ चेंज कर सकते हो। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर तुम चेंज कर सकते हो। और लेकिन तुम्हें यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर जैसे ही तुम नीचे आओगे तो यहाँ पर तुम सर्च भी कर सकते हो जूम। तो जैसे ही यहाँ पर तुम सर्च कर रहे हो, यहाँ पर तुम देख सकते हो मेरे पास क्या आया, माउस व्हील जूम, ठीक है। Zoom the font of the editor when using mouse wheel and holding control, ठीक है। यहाँ पर ये तुम्हारा अनचेक किया होगा, तुम इसे चेक कर देना, ठीक है। इससे क्या होता है, देखो यहाँ पर, यहाँ पर मेरा एक कोड लिखा हुआ है, ये तो खैर समझ में आ भी रहा है, मैं तुम्हें दूसरा कोड दिखाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास ये जो कोड है, यहाँ पर क्या हो रहा है कि काफ़ी छोटा है, तो इसे मैं बड़ा कर सकता हूँ कैसे, यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करके, यहाँ पर कंट्रोल होल्ड करके मैं अगर माउस व्हील को ऊपर भेजूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर सिर्फ मेरा जो फॉन्ट है वो बड़ा हो रहा है, ना कि ये पूरे की पूरा जो लेआउट है वो बड़ा नहीं हो रहा है। यहाँ पर मेरे पास सिर्फ जो फॉन्ट है वो बड़ा हो रहा है। यहाँ पर मैं इसे माउस व्हील को अगर पीछे करूँ कंट्रोल को होल्ड करते हुए, तो यहाँ पर तुम ये देख सकते हो ये ये छोटा भी हो रहा है। तो इस तरह से यहाँ पर तुम फॉन्ट को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। एक और चीज़ यहाँ पर तुम देख सकते हो, यहाँ पर ये यहाँ पर ये है स्प्लिट स्क्रीन जो है, यहाँ पर जैसे ही मैं इसे स्प्लिट करना चाहूँ तो यहाँ पर इस ये जो एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर इस जगह पे चेंज करूँ और साथ में इसे देखते हुए मैं इस जगह पे भी चेंज करूँ, तो वो मैं साथ में कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं कोड के दोनों पोर्शंस को देखते हुए एक दूसरे को चेंज कर सकता हूँ। मैं मुझे ऐसा यहाँ पर नहीं करना पड़ रहा है कि पहले मैं बहुत ज़्यादा ऊपर स्क्रॉल करूँ, फिर बाद में बहुत ज़्यादा स्क्रॉल नीचे करूँ, और इस तरह से एक दूसरे को देख देख के इन दोनों पार्ट्स में मैं चेंजेस करूँ, मुझे ये नहीं करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली यहाँ पर स्क्रीन को स्प्लिट कर रहा हूँ। तो मैं और भी ज़्यादा स्क्रीन को स्प्लिट कर सकता हूँ। यहाँ पर तुम देख सकते हो तीन हो गया, ये चार हो गए, तो इस तरह से मैं कर सकता हूँ। इसे मैं खैर हटा देता हूँ यहाँ पर। ये तब के लिए यूज़फुल है जब मेरे पास जो कोड है वो काफ़ी लंबा है, ठीक है। और यहाँ पर हम थीम्स में भी चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पर तुम जैसे ही सेटिंग्स पे जाओ तो यहाँ पर थीम्स तुम देख सकते हो। कलर थीम में जाता हूँ मैं, तो यहाँ पर अगर मैं नीचे जाऊँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर कलर्स कितने अच्छे तुम्हें मिल रहे हैं। खैर मुझे पहले वाला ही पसंद है तो मैं पहला वाला ही रखना चाहूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से तुम थीम्स में चेंजेस कर सकते हो। तो ये थे कुछ बेसिक सेटिंग्स जिन्हें तुम कर सकते हो VS Code में। इससे तुम अपनी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जो है वो पाइथन फंडामेंटल्स के ऊपर वन शॉट में आएगी, ठीक है। और कुछ डाउट्स रह गए हो तो कमेंट करो।